हलो जोस्तो क्या हाल चाल है आप सबके मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सोस्त होगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होगे दोस्तो जैसा कि आपको पता है कि अब हम लोग का मैस का पेपर आने वाला है और इसी को देखते हुए हम लोग के पाथ जो से चार से प वीडियो अप्लोड कर रहे है यूटूब पर जाकर जरूर देखेगा तो आज की सक्षण भी बहुत इंपॉर्टन होने वाला है जितने भी कोस्तों से यहां पर दिये गए हैं वह लगब पांच साल से लगा था कोस्तों में पूछे जा रहे हैं क्योंकि मैं एक गंटे से क को डिस्कवर किया हूँ और जो कोस्तन में बाहर पूचे गया है उसी कोस्तन को हम लोग यहां पर रीड करेंगा और समझेंगे कोसित भी करेंगे कि हां यह समझ में आना चाहिए दोस्तों तो चली स्टार्ट करते हैं आज की कि चली आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते है जैसा कि आपको पता है कि हम लोग आज एक मोटिवेशनल देखी मैंने लिखा हुआ यहां पर लिखा हुआ है आज की महनत तुझे कल पहचान देगी दोस्तों आज की महनत तुझे कल पहचान देगी हर वो लंबी रात जो तुने महनत करके बिताई है वो तुझे कल जरूर उ आपनी महनत कना के लिया यह कीन मनीद दोस्तों यह मेसि आपको एक दिन जरूर आपको इनाम देगी दोस्तों स चलिए हम लोग कोशान को पढ़ते हैं कोशन श्टार करते हैं तो देखिए पहला कोश्चन आपके पास आ चुका है दोस्तों इसकों सन्में अंदम गरदा मचा देना अच्छे से तो सिने पेपर में नटी कही बाराया हुआ है तो हम लोग स्टार्ट करते हैं जलिगा लॉग एक्सकी पावर किया हुआ है दोस्तों तो इसको ऊजाए कि दिया हुआ है दोस्तों आगली लाइन जब आगे आगे है तो दोस्तों यहाँ पर log x बच जाएगा फिर आप क्या करना है यहाँ पर देखो हमारे पास x लिखा हुआ है log x लिखा हुआ है तो हम लोग यहाँ पर d by dx करेंगे तो आपको पता है कि इसमें formula लगता है ठीक है आप लोग को जरूर पता होगा दोस्तों तो हम लोग formula लगाएंगे तो यहाँ पर लिखेंगे dy by dx बराबर ठीक है first drop करो मतलब first को चोड़ो दूसरे का dy upon dx करना है तो d upon dx log x का कर दिना है फिर बीच में plus sign लगेगा दोस्तों जिसका कर चुके हैं उसको आप लोग बाहर कर दीजे अब जिसका नहीं किये उसको हम लो थोड़ा इसको और उपर करिएगा दोस्तों हाँ यहाँ पर देखेगा अब यहाँ पर क्याएगा dy upon dx बराबर x multiply d upon dx log x का करेंगे मुझे पता है one upon x आता है ठीक है फिर प्लस का log x का नहीं करना है उसके बाजू में क्या है d upon dx x का तो one होता है दोस्तों अब यहाँ पर दे देखेगा यह x से यह x कड़ी जाएगा तोड़ा तो इसको दोस्तों फिर उपर कर रहों है ठीक है तो फानली हमारे पास गया देख लीजेगा dy upon dx इसकल टू यहाँ पर x x कड़ी गया तो one बचेगा प्लस का log x की multiply one से करोगे तो लॉग x आएगा दोस्तों इस question का अंसर आपके पास यह आ गया है अगर आम माल लिजेगा कहीं न कहीं आपको इसको थोड़ा सा आगे आप करोगे थोड़ा सा आगे आप करोगे तो मैं one प् अंसर दे दीजेगा बस परियाब थे ठीक है यही पर आप अंसर ड्रॉप कर दीजेगा इतना करना है आपको तो पहले question का अंसर आ गया है चलिए इसका second part हम लोग देख लेते हैं second part क्या करना मुझे second part यह देखी दिया हुआ है log sin x की power cos x दिया हुआ है दोस्तों तो second part डालके हम लोग यहां पर start करते हैं इसका दूसरा part second part दिया हुआ है आपने इसको y लेना है y2 log sin x की power cos x दिया हुआ है दोस्तों चलिए गए यह भी एक number का question से ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे log की जो power होती है दोस्तों वो आगे आ जाती है तो यहां पर cos x power में है तो मै cos x आगे ले लूँगा अब क्या बच्चेगा log sin x बच्चेगा दोस्तों बराबर यहां तक आप लोग को किलियर हो गया चलिएगा तो इसको थोड़ा तो इसको कर लीजिए उपर कर लीजिए आप दिखी है डी वाई भाई डी एक्स करेंगे डी वाई डी एक्स कर साइन एक्स फिर प्लस का लॉग साइन एक्स को आप यहां पर ड्रॉब करो अब किसका करना है डी अपॉन डी एक्स तो बोलोगे फर्स्ट का फर्स्ट क्या है कॉस एक्स है बराबर चलिएगा मैंने फॉर्म लगा दिया है अब इसको तोड़ा इसको कर लीजिए उपर अब यहां पर दिखिए ध्यान दिजिए यहां पर जब हम लोग डी अपॉन डी एक्स करेंगे डी अपॉन डी एक्स कोस एक्स अब यहां पर डी अपॉन डी एक्स लॉग करोगे दोस्तों क्या है लॉग एक्स का होता है वन अपॉन एक्स ठीके तो यहां पर एक्स के जग प्लस लॉग साइन एक्स का यहां पर लिग लो इसे उसके बाद चुम में क्या है डी वाइडी एक्स कोस क्या होता है डी उलोग साइन एक्स होता है बराबर चलिएगा कि इसको फिर उपर करेंगे कि इस जैसे उपर करोगे अब अब इसको फिली लिखतें डी वाई डी एक्स के स्काइब टू रिए का से पैसे लिगे खैसने और आप गालमा यहानी आ के से स्वाय बहुंत आप गुर्ट Åॉंस सब्सक्राइब अच्छा यह minus sign देख रहा है आप七 साइन बाहरा आएके तो प्लस को minus कर देगा और sine x को पहले लिख लिए फिर यहाँ पर log log sin axis आ जाएगा तो मेरे पास क्या गया है मेरे पास दूसरे का भी अंतर आ गया है यह आपका दूसरा अंतर हो गया है तो dy by dx क्या होगा cos x cortex minus sin x log sin x ठीक है दोस्तों तो यह आपका पहला पार्ट आपका complete हो गया है चलिए second question पर हम लोग चलते हैं second question क्या है हम लोग दिखते हैं चलीगा है इसको थोड़ा सा नीचे लेकर आईएगा second question आप लोग के पास आ चुका है क्या दिया हुए sin inverse x इसको मैं हटा देता हूँ sin inverse x plus का sin inverse root x root 1 minus x square और यह question आप लोग को है तो आप लोग भी ट्राइक करें हम भी आपर करते हैं दोस्तों तो चली मैं यह लोग ले लेता हूं यहाँ पर हाँ भाई हो गया इसको मैं यहाथ से साप कर देता हूं चलिएगा अब हम लोग solve करते हैं इस question को y is equal to ले लेते हैं y is equal to sin inverse x plus का sin inverse under root 1 minus x square चलिएगा यहाँ तक के लिए लोग है अब हम लोग आपको पता होगा कि sin inverse x का formula होता है 1 upon under root 1 minus x square राइट चलिएगा तोड़ा था चाहिए इसको थोड़ा था ऊपर करना है दोस्तों बस यहाँ तक कर लिजेगा अब यहाँ पर d y by d x करना है मुझे तो डी वाइब डी एक्स चलिए स्टार्ट करते हैं तो डी वाई अपॉन डी एक्स इसको डी अपॉन डी एक्स इसको प्रैक्ट में लिखेगा साइन इनवर्स एक्स एकषद प्लस का डी वाई अपॉन डी एक्स और इसको में शाइन इनवर्स रूट अब यहां तक क्लियर होगि थोड़ा सा स्कॉर करेंशको यहां तो पर अब यहां पर ध्यान देना है आपको यहां पर यह ध्यान देना है कि यह पूरा का पूरा एक्स है ना दोस्तों तो क्या होगा यहां पर यहां पर फिर माइनस का होगा एक्स स्क्वायर तो यह अंडर रूट में आएगा वन माइनस एक्स का यह पूरा का पूरा हमाना क्या है दोस्तों एक्स से बात के लिए और आप यहां पर देखीएगा मल्टिप्लाई अब यह मोग केल लुरोट के रिश्प्रेक्ट में किया है ना साइन इन वर्स के रिश्प्रेक्ट में कर invent नीए है तो उलके वान अपाआघा राइगा राइट तक बात के लिड़ा चध venk लो हम आए चलिए फ्री ठीक ठीक है मैंने किन साइन किस्क निकल्ट साइन के डिस का 1 अप एंड़न को प्वोझ यह अन मनस अनडर रूड reviews तो हमें पता है कि ज़िए तो वन अप và्ट कर रूट अब ऑफ दोस्थ रूट एकस का वम मतलब माल्टिप्लाई यहां पर मल्टिप्लाई फिर मायनस करना माइनस यहां पर 2x आ जाएगा x square के क्या होगा 2x आ जाएगा यहां तक clear हो गया चलिएगा अच्छा यह 2 से यह 2 आपका कड़ जाएगा क्योंकि 0 का कोई मतलम नहीं है 0 यहां पर remove हो जाएगा तो मानस का 2x हो गया तो 2 से 2 कर जाएगा अब मेरे पास क्या आएगा देखी गया यहां देखीगा चलिएगा दोड़ा जिसको उपर ले ले लेते हैं ठीक है तो मेरे पास आएगा डी वाई अपॉन डी एक्स इसकाल टू यहां पर तो वन अपॉन अंडर रूड वन मानस एक्स स उसक्वाइल ठीक है फिर यहांपर पलस दोस्तों यहां पर वन अपॉन अंडर रूड और अचा यह दी कि अंडर रूडम है यह पूरा जो भालू है यह पूरी अंडर रूड में तो इसकाल कर inclust जाएगा तो यहां पर प्लाइस एक्स पर और दिया हा तो माइनस एक्स बच्चेएगा माइनस एक्स से लिख दिया अंपर और अपॉन अंडर्रोड वन उक्स क्कॉर हो उस्तो और यह माइन सो अगा जाएगा प्लश को माइनस मानेस कर देगा ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा एक्स स्कॉर हो जाएगा अच्छा यहां यहाँ वोनन कर जाएगा तो यहाँ पर क्या दो का अंडर रूट एक्स स्क्कॉार बत जाएगा जो मेल्टिप्लाई वन अपॉन अंडर रूट वर स सक्कॉार मैनिस स्क्के ठीक है माइनस का अब आप देखीएगा अंडरूट एकस स्क्वार न तो यहां से क्या होगा अंडरूट से एक एकस बायर आ ठीक है फाइनली हमारे पास आए गया पर वण अपॉन अंडरूट वन मानस एकस स्क्वार आ गया अच्छा यह एकस से एकस कड़ जाएगा तो मेरे पास बचेगा मेरे पास क्या बचेगा तो जरह हम दीख लेते हैं न क्या बचेगा तो डीवाई अपोंडी एकस इसकल टू Всем ई चलिए कोश्टन n.m.2 पे चलते हैं पहला पार्ट आपका कंप्लीट हो गया है दोनों पार्ट मैं से आपको पढ़ा दियें उमीद करता हूं कि आपको समझ भी आ रहा होगा क्योंकि पेपर है और आपको इमानदारी साथ पढ़ना है और सारे क्लास को यहाँ पर जॉइन करना है तो मैंने इससे पहले छे साथ वीडियो आपको डे दियें उसमें समाकलन के सारे इंसे आपके स्कीन पर में लिक रहा हूं दोस्तो चलिएगा यहां पर दिया हुआ है आपको हलका दीक रहा हूँगा यहां पर दिया कि कोस्टन लिगा हुआ है टेन इनुवर्स ब्रैकेट में अंडर रोड वन प्लस एक्स स्कॉार माइनस का वन अपॉन एक्स दिया होगा दोस्तों तो चली रिट कर लिया होगा इस कोस्टन में हमें यहां पर ऐसे बाइलूपूड करनी है कि यहां तेन स्कॉर माइनस का वन अपॉन तो सब्सक्राइब होगा दोस्तों ब्रैकेट यहां पर हम लोग بंद कर लेंगे जैसा मैं ने कि एक्स की बलू यहां पर हमने यहां है धुट करना है कि यहां से टैनमी गायब हो जाए दोस्तों तो चलिए हम लोग यहां P Gavin टैनले लेंगे । इक सभाबर 10 टीट लेने पर बात के लिए रोगहीं वाद यहां पर यहां तक आपने इसको ले लिए अच्छा मुझे बताओ यहां से ठीटा बराबर का निकलेगा तो बोलोगा ठीटा बराबर निकलेगा टैन इन्वर्स एक्स ठीक है तैन इन्वर्स एक्स निकलेगा राइट इसको आप बॉक्स में बंद कर दीजिएगे दोस्तों चलिए इसको थोड़ा सा इसको करते हैं वापस उपर को अब यहां पर क्या करना है वाई स्कल्टू टैन इन्वर्स बड़ा ब्रैकेट लगाना है फिर अंडर ओट लगा हुए अंडर ओट लगा यहेगा यहां पर वन प्लस x की जगा पर क्या करना है 10 ऐसको artwork x लिखना है क्योंकि x की जगा पर 10 स्कॉर लगा था तो स्कॉर लिख लिए फिर क्या करना है आगे minus 1 है अपोन यहां पर क्या करना है 10 ठीटा लिगना है बात के लिए अपों ब्रैकट बंद कर देना है तो मैंने अभी क्या किया इस कोशन में x की जगा पर 10 ठीटा मैंने पूड कर दिया है दोस्तों तो चलिए आगे इसको step by step करते हैं आगे हम इसको लेकर चलते हैं आपको पता होगा क्योंकि इतना समय नहीं दोस्तों की सारी चीजे हम ओपन करके बताएं फॉर्मला भी बताएं आपको ठीक है टीटा के लिए बंद कर लिजे गई है अब इसको अम्पिर उपर लेते हैं यहां पर क्या है वाइव इसकल टू एंट इन इनुवर्स और यहां पर क्या होगा 6 square theta under root में तो आपका क्या जाएगा बोलोगे 6 theta आ जाएगा 6 theta minus 1 upon 10 theta राइट अच्छा यहां तक आप clear हो गया थोड़ा तक इसको उपर लीजेगा ठीक है यहां तक बस ठीक है अभी क्या करना है y is equal to 10 inverse 6 theta को हम लोग 1 upon यहां पर वाई स्कल्टू यह पूरा टैन इन वर्स में आ जाएगा राइट यहां तक क्लिए हो गया अब इसको थोड़ाता हम उपर लेकर चलते हैं थीकर वाई स्कल्टू टैन इन वर्स थीकर थोड़ाता डारेट करेंगे दोस्तों यहां पर क्या होगा वन माइनस कोस पूड़ा पूड़ करना है कि यहां से रिमूब हो जाए दोस्तों तो चलिए वह कौन सा फार्मला होगा हम आपको यहां पर बता देते हैं वाई स्कल्टू टैन इन वर्स प्रैकट बंद करेंगे आप बड़ा सा फिर वन माइनस यहां फिर प्रैकट बंद करेंगे वर्मा वाल कहुता हुआ है ववर, 2, 2, 2, साइन, ठीटा बड़ाइड, 2 और, कोस ठीटापी फर्मला देंगे किसके जगह पर साइन, ठीटा की, हम लोग फर्मला लगा देंगे यहां से बात कल क्लियर लोगई यहां तक चल playing पर př चलेएगा पिर लेकर चलते है जैसे यहां ब्रैक वन प्लस टू साइन स्कॉर फीटा बाइ टू अब काएगा और यहां पे क्या आएगा तू साइन इस्कॉर फीटा बाइड टू सॉरी वहां पे इस्कॉर नहीं होगा दोस्तों इसको आप यहां से काड़ दीजीगा स्वारी यह से रेजर लो और इसको यहां से इस्केटा इए कम přsines स्वार अब इसको ब्रैकल बन कर लेना है जैसा इसको आगे इसको हैं स् authors कूल करोगें अब यहां से देखिएगा आपको नंबर कट रहे नंबर कट लिजेगा वन से वन कट जाएगा और दोस्तों टू से टू कट जाएगा और यहां पर ध्यान दिजेगा साइन इसक। साइन डीटा फॉस्ट कर जाए इन यो पर आपका वच्चे साइन डीटा बच्चे हैं नीचे के पर ते मैं जाएगा तो मुझे पता है कि sin theta upon cos theta क्या होता है तो वो लोग से 10 theta होता है तो y स्कल्टू 10 inverse यहाँ पर क्या होगा 10 theta हो जाएगा दोस्तों यह चीज़ हमें पता थे ठीक है theta by 2 होगा मैं बार-बार 2 तो भूल रहा हूं यहाँ क्योंकि theta by 2 यहाँ पर होगा ना चलिए वहाँ टू साइस लिखता हूं ठीक है यहाँ तक अब देखेंगा यह 10 निकाला था 10 inverse x निकाला था आप जाके उपर देख लिजीगा ठीक है तो फानेली मेरे पास यहाँ पर आ गया है y स्कल्टू 1 by 2 10 inverse x आ गया ठीक है तो अब इसका d by dx कर सकते हैं तो चलिएगा हम लोग डी बाइडी x करते हैं डी अपों डी वाई उपाएं डी एक्स बराबर वन बाइटू टैन इन्वर्स के क्या होता है दोस्तों वन अपॉन वन प्लस एक्स स्कॉार होता है तो इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख दिताओं में यही आपका अंसर आ जाएगा है डी वाई अपॉन डी एक्स इसकल टू वन अपॉन टू हो ब्राकट में वन प्लस एक्स स्कॉार आ गया ठीक है दोस्तों इस कोशन का अंसर भी आपके तो पास आ गया है तो कोसंगर स्नंबर टू भी फी मुंपलीट हो गया है तो कोसंट नंबर तीरी भी हम लोग यहां पर करेंगे हुआ से थो चलिन को भी हम लोग S मैं मैने मां तो मुझे प्रूप करना है 1 प्रूप करना है 1 पूइर इस न हमके पहुंचा या ू errors को क्यों से इसको अब लोग के पास पहुंचाई जाए दोस्तो तो चली है यह तो यहां पर क्या करना है मैं को संत को हरबार लिखता हो तो इसको भी मैं लिकूंगा तक कि आप लोग को कोई तकलीब नहों दोस्तों पहले से इतनी तकलीब है आपको दिया है ना मेरे पास कोई अच्छा साधा ने पढ़ाने का ठीक है फिर भी मैं लगा हूं जुटा हूं कि एक नाएक दिन आप लोग जरूर सपोर्ट करोगे तो जित दिन आप लोग में सपोर्ट करेंगे उदिन में अपसर वादा करते हों कि सारी चीज़ें आप आ जाएंगे दोस्तों चलिए वाई स्कॉल टू दिया हुए कॉस इन्वर्स ब्रैकट में वान माइनस एक्स स्कॉर अपॉन प्लस एक्स स्कॉर तो आगे इसको क्या क में वन माइनस टेन स्कॉर टिटा और वन प्लस टेन स्कॉर टिटा अगर आ जाएगा तो यहां पर फार्मला बनेगा कैसे बनेगा देखी कर दोस्तों यहां पर जैसे यहां पर वाई स्कॉल टू कोस इन्वर्स वन माइनस एक्स स्कॉर तो यहां पर क्या हो जाएगा टैनी स्कॉर टिटा और अपॉन प्लस यहां पर भी क्या होगा टैनी स्कॉर टिटा हो जाएगा और इसको बड़े ब्राकेट से बंद कर दना है इसको भी हमें यहां तटाना है और बड़ा ब्राकेट लगा देना है दोस्तों गला भी खराब है दोस्तों लिकिन क्या करना है पेपर आप लोग को अंतिस तारीक को है तो उससे पहले चाहे मुझे गला खराब हो चाहे मेरी तबियत कराब हो आपकी एक लास रुखने वाली नहीं है ठीक है बहुत सारे इंपॉर्टन कोस्टन मेरे पास हैं जो कि कि हम नेस्ट वीडियो में अपलोड करेंगे ठीक है टापिक वाइज पढ़ाएंगे ताकि आपका जो चार से पांदिन बच्चे हुए हैं कम से कम आपको इतना पढ़ा दे कि आपके अच्छे नंबर्स गिन हो जाएं दोस्तों ठीक है चलेगा तो आगे इसको सॉल्व करत अपका बात के लिए चलेगा तुरा दिस्कोई स्वोल करिएगा ठीक है वाइस कल्टू कॉस्ट से कॉस्ट कर जाएगा तो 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 ठीक होगा यहां तक के लिए रहें अच्छा आपको याद होगा कि मैंने यहाप पर एक्स बराबर 10 ठीक लिए था तो यह कानी इतनी आके पहुची है यहाँ तक बात के लिए रहें तो यहाँ से ठीक की बहलू क्या निकलेगी तो बलोगा एसरmost 10 इनीस एक्स निकलेगी यही कानी जो यहां तक Pहँचाया है 10 ने यही कानी हमें यहापर पूर कर देनी है तो मतलब कि ठीटा की बेलू यहाँ पर क्या करना है 10 इन्वर्स एक्स लिखना है यहाँ पर ठीक है चलेगा तो दोस्तों आप लोग बहुर तो नहीं हो रहे हो बहुर मत हुए है दोस्तों क्योंकि यह जिंदगी बड़ी लिफकली जिंदगी हो जाती है जब हम लोग पढ़ाई करते नहीं है दोस्तों ठीक है तो मैं आप चोटे भाई हो और प्यारे दोस्तों तो मैं आपको यह समझाऊंगे कि आप माहनत लगा के मन लगा के पढ़ाई अपनी पूरी कर लिजे और कहें न कहें जाकर आप गॉर्मेंट जॉब के लिए पिर आप कोई अच्छी पोस्ट पर जॉब पा जाएए तभी आपकी यहां तक कि लिए तो मेरे पास फार्मला का फार्मला रख दिये हैं तो मेरे पास अंसर आ जायेगा टूब पॉन प्लस एक्स स्कूर ठीक है अब मुझे क्वरॉप करना है ठीक है तोड़ा तो मैं इसको उपर लेकर जाता हूं उपर लेकर जाओं मुझे कोश्तन में कुछ फूरूप करना था हां कोसन में one प्लस एक्स स्कूर डी वाई अपॉण दी एकस माणस टू बराबर जीरो फूरूप करना है चलीए देखते हैं वहां से, लास्ट इस्टीब यह था हमारा, चलिए, तो ये उत्सके लिए इक काम करते हैं, मेरे पास डिवाई, अपन, डी ऐक्स, इसको डू आया हुआ है, टू अपन, वन प्लस एक्स, इसकोर आया हुआ है, ठीक है, तोड़ा था इसकोर, इसकोर के ओपर उपर लेकर जाए क baj गbane यहां पर एक काम करते हैं इसको इधर बेजेंगे तो यह वाइड मेस्ता उधर मोल्टीप्ल में यह गया बराबर कर टू हब टू यह पाजिटिू हुए धोस्तों थो यहां पर क्लत में तो इदर हलंुकर तो क्या हो जाएगा माइनस में तो मेरे पास फानली यही अंसर लाना था यह फ्रूब हो गया वन प्लस एकस स्क्वार डी वाई अपॉन डी एक्स डी एक्स माइनस का टू बराबर जीरो और यही हमें फुरूब करना था इस कोशन का अंसर सिद्ध हो गया दोस्तो तो यह भी आपका अंसर आ चुका है चलिए नेस्ट कोशन पर चलते हैं और कोशन क्या है देखते हैं अरे वाग कोशन आपका बहुत अच्छा यागए यह माली यह कोशन समित प्यार हो गया दोस्तो यह कोशन अभी हमने नेस्ट कोचिंग सेंटर भी मेरा चलता है लगनों में तो वहाँ पर भी बच्चों को बताया था कि यह कोशन होच रहा है दोस्तों तो चलिए इसको भी करते हैं काफी इंप्पर्टन कोशन से तो यहां पर क्या है कोश एक्स की पावर वाई है और इसको कोश वाई की पावर एक्स है तो मुझे क्या करना है दोनों तरफ लॉग लेना है ठीक है दोन दोस्तों दोनों तरफ यहां पर लेना है तो यहां पर का करना है LOG COS X की POWER Y इसकेल टू यहां पर क्या है LOG प्र यहां पर क्या होगा को इसके पाउवर X हो जाएगी है यहां तक के लिए रहो गया है दोनों तब लोग लेने के बाद क्या करना है इभी लॉड का प्रापर्टी अभी दो-तीन कोर्षन आगे भी किया मैंने अभी मतलब पीछे मैंने किया है हमने का लॉग की जो पावर होती हुँ आगे आजती है दोस्तों तो लॉग की पावर आगे आएगी तो फानली हमारे पास क्या हुगा वाई लॉग को सेक्स होगा यस और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों यहाँ पे एक्स लॉग को सवाई चलिएगा ब्रैकट बंद कर लिएगा यहाँ तक बात के लिए रोगई चलिए इसको तोड़ा सा ऊपर करते हैं हम लोग यहाँ सा सलूशन इसका देखते हैं क्या करना है आप अप देखेगा यहाँ पर दिया हुआ है y log cos x दिया हुआ है वहाँ पर उधर दिया हुए x log cos दिया हुआ है तो मुझे क्या करना है यहाँ पर first second का formula दोनों तर्ब लगाना है तो चलिए लगाते हैं यहाँ क्या हुआ है थोड़ा से छोटा लिखोंगे ताकि पूरी लाइन में आ जाए y चोड़ो d by dx d upon dx log cos x का करना है दोस्तों फिर क्या करना है प्लस का log cos x को चोड़ो और मुझे क्या करना है y का करना है तो dy upon dx आ जाएगा के लिए रहे इस कल्टू यहाँ पर इस कल्टू लगा दिते हैं ठीक है अब लाइन लबी जाएगी तो यहाँ पर हमने नीचे इस कल्टू लगा दिया है ठीक है अब सेकेंड वालिव लगाएंगे x को चोड़ो dy dx log cos y ब्रैकर बेंद कर लो फिर प्लस का log cos y को चोड़ेंगे तो dy y dx किसका करना है x करना है बात समयागे अब स्क्रोल कर दीजें तो बस यहाँ पर इतरह करना दोस्तों ताकि मुझे यह उपर लिए श्टप दिखें ठीक है अब यहाँ पर देखेंगे अब यहाँ पर दे के बाइलिकों राइली दी है अच्छा लोग कोस का क्या होगा तो बोलो कि सजी वन अपॉन खोस आ जाएगा आपके पास ठीक हैं रोट अपॉन कोस अब क्या हुआ पर नहीं चल रहा है कि अब चलेगा बहुत चलेगा कुछ रुकने वाला नहीं है तो कितनों धिक्का दा यह class नहीं रुपने वाला है, मेरे प्यारे दोस्तों, भाईउं के लिए, ठीके, चलीगा, तो multiply, cos x का करेंगे, कितना आएगा, तो बोलोगे, minus sin x आ जाएगा, right, इसको bracket में रखेंगे, ये minus sin x सा हमको प्राप्ट हो गया, ठीके, यहाँ तक, तो मैंने क्या क्या, मैंने इसक पर किये तो कॉस्ट मिला वन अपॉन और फिर कॉस्ट के कित मानस साइन एक्स मिल गया फिर प्लस साइन लगाएंगे ठीक है यहाँ पर क्या है लॉग एक्स को एजिटित रिखना है कुछ भी चेड़ चार्ड नहीं करनी है दोस्तों ठीक है और यहाँ पर डी वाई भाई डी एक्स लिख देना है ठीक है अब इसको तोड़ा साइस्कोल करिएगा यस ठीक है अब यहाँ पर हमें क्या करना है बराबर कह साइन लगाना है एक्स लिखना है अब सेम फंड यहाँ पर भी यह लॉग लॉक करोगत तो वन पॉन पॉन गॉस्ट वाई आएगा को सब्सक्र वाय को करोड़ माईस का साइन वाय मिलेगा आपको फिर वाय के करो दूए वाय धैक्स पुराप्त हो जाएगा इसके बाद उम्हें क्या धी वाय भाय डी एक्स है यहां पर चांड सोड़ी कहां पर होका मैं यहां पर पहुंचा हूं भी ठीक है पृषकि पर प्लस का यहां पर लॉघ कोस रही होगा दोस्तो और D यहां पर क्या होगा तो वह लोग SIN अपॉन कोण क्यों होता है तो माहिनस का 10x आ जाएगा इसको ब्रैकट में रखो ठीक है फिर प्लस का यहाँ पर क्या होगा लोग कोस एक्स डी वाई बाई डी एक्स बराबर ठीक है अब यहाँ पर क्या होगा यहाँ बाजू में एक्स होगा है है यहाँ पर साइन वाई आपोइन कोस होगा होगा मायनस का 10 y होगा ठीक है और इसके बाजानमं क्या है डी वाई आपान डी एक्स है है अगा अच्छिए इसको थोड़ा ता ही इधर लेकर आते हैं यहां तक बात समुना गई फिर फिर क्या करना है यहां पर प्लेस का लॉग कॉस वाई आपके पास आ गया क्लियर यहां तक चलिए आगे चलते हैं इसको स्कूल करते हैं हाँ यहां पर चलिए को अभी मानस साइन है मानस साइन बाइर आएगा तो मानस वाई टैन एक्स अब एक काम करते हैं डी बाइड एक्स को अधर बेद देते हैं और इधर ले आते हैं तो मैं मुझे कि देखना पड़ेगा सबसे लाश्ट में गया है अच्छा लॉग कोस वाई है लॉग तो आप इधर इसको लेकर आओगे तो चलिए इसको तोड़ा सा इधर लेकर हैं चलिए है तो यह माइनस का लॉग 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 कोस वाई तो यह आगए अपकर ब्रैक्ट में लिखें इसको पिर इसको स्कूल करिए यहां पर ब्रैक्ट बराबर का साइन लगाई है यहां पर क्या होगा माइनस का एक्स लॉग अच्छे लॉग नहीं टैन यह माइनस एक्स है टैन वाई डी वाई अपवन डी एक्स यस ठीक है अभी क्या यह प्लस का है तो यह आए इधर माइनस आ जाएगा चलिएगा तो माइनस का इसको स्कोल करता हूँ यहां पर कितना आएगा माइनस का लॉग कॉस एक्स डी वाई अपॉन डी एक्स ठीक है यहां तक बात क्लिर हो गई चलिएगा तो अब मेरे पास यहां पर बचेगा इसको इससे उतार लेना है इसको यहां पर इससे प्रकार हमें उतार लेना है यहां पर इसको कोई दिक्कत नहीं है यह नोट बिमार बिमार उमार नहीं है ठीक है यहां पर कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्तों दिक्कत है तो उस तरफ है उस तरफ दिक्कत है तो solve कौन करेगा हम यह आप लोग तो solve करेंगे चलिएगा यहां से एक काम करते हैं दोस्तो common लेते हैं minus की common लेंगे dy upon dx common लेंगे यहां पर जब इतना common लोग है तो यहां पर x 10 y बचेगा यहां पर x 10 y बचेगा यहां पर क्या बचेगा log cos x बच जाएगा माइनस से प्लस हो जाएगा ना यह यह क्या हो जाएगा log cos x बचेगा clear यहां तक clear हो गए तो थोड़ा सा इसको आगे चलते हैं अच्छा अब यहां पर क्या करतें दोस्तों यहां पर भी हम common लेतें क्या माइनस common लोग है तो y 10 x बचेगा प्लस का log cos y बच जाएगा clear इस कल्टू यहां पर माइनस का dy upon dx ठीक है तोड़ा सा इसको इधर लेकर आएगे तो यहां पर x 10 y प्लस का log cos x अब यह माइनस से माइनस कर जाएगा दोस्तों इस वाले माइनस से इस वाले माइनस को कार देना है अच्छा इसको यहां पर रोख दो तो यह कड़ गया अब मेरे पाद dy by dx आ जाएगा तो यह जो आप देख रहे हो यह अली बेलू यह लिए डिवाट में आएगी तो मैं डायट आपको यहां पर तो यहां पर देखेगा तो यहां थाएग अपन डी एक्स ठीक है तो यहां पर कहाएगा वाई 10x आएगा वाई 10x प्लस का लॉग को स्वाई यस चलिएगा अपन लॉग डी वाई डी एक्स के बगल में क्याता देखें आप यह ना इस वाले को इधर लाओ 10x यहां तक के लिए चलिएगा दोस्तो यह आपका अंतर आ चुका है इस कोस्टन का अंतर आपके पास आ चुका है दोस्तोiron तो इस वाले वीडियो में इतने कोस्टन आपको सॉल्ब कराए हैं तो कोस्टन Si 5 यह 6 कोस्टन मैं ने यहां पर इन्पोर्टन सॉल्ब किये हैं ठीक है जो भी questions बच गए हैं अभी लगबग 2-3 घंटे के बाद हम फिर एक बार फिर आपके पास आएंगे तो आपको फिर वाँ पे questions कराएंगे मतलब आपको महनत करनी है जी तोड महनत करनी है और आपके साथ मैं भी लगा हूँ दोस्तों मैं हेर बार बोल रहा हूं कि जब अजिए जब करनी है जी चाज़ आपके साथ मैं है।